तो आज है चौदह जनवरी एंड सुबह के अभी चार बजने ही वाले हैं एंड अभी मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ अचीवमेंट के ऊपर। एंड अभी एक नोटिस मैंने देखा बीजीएमआई के ऑफिशियल वेबसाइट के अंदर, तो देख सकते हो स्क्रीनशॉट के अंदर चौदह जनवरी को ही आपको देखने को मिलेगा बीजीएमआई के अंदर वन पॉइंट एट अपडेट। एंड बारह जनवरी को हमें देखने को मिला था पबजी मोबाइल के अंदर अपडेट, तो दो दिन बाद चौदह जनवरी को ही बीजीएमआई के अंदर अपडेट आ चुका है, तो ये काफ़ी बढ़िया बात है। एंड सुबह के साढ़े बारह बजे के बाद ही आपको एंड्रॉइड के अंदर देखने को मिलेगा अपडेट एंड ये वीडियो आपको नौ बजे तक मिल जाएगा। एंड शाम के अंदर आपको आईओएस के अंदर अपडेट देखने को मिलेगा, तब आप इसको अपडेट कर सकते हो बीजीएमआई को अपना। एंड अभी मैं पबजी मोबाइल के अंदर इस अचीवमेंट को कंप्लीट कर चुका हूं एंड सेम अचीवमेंट आपको बीजीएमआई के अंदर भी देखने को मिलेगा। तो जो PUBG mobile players and B G M I players है सेम तरीके से आप अचीवमेंट को कंप्लीट कर सकते हो। तो इस अचीवमेंट का नेम है यहाँ पर No Way Home करके, Spiderman No Way Home जो मूवी आया है उसी के ऊपर बेस्ड ये अचीवमेंट है एंड उसी के ऊपर बेस्ड हमें एक थीम मोड भी देखने को मिला है। एंड चार मिशन है यहाँ पर जिसको आपको कंप्लीट करना है एंड अगर आप इस अचीवमेंट को कंप्लीट करते हो तो बीस अचीवमेंट पॉइंट भी मिलेगा, साथ ही साथ आपको दो सप्लाई किट कूपन भी यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो ये वीडियो को लास्ट तक देखो, पूरा का पूरा अचीवमेंट मैं इजीली कंप्लीट करके आपको दिखाऊंगा एंड बताऊंगा एक सीक्रेट ट्रिक जिससे आप एक ही मैच के अंदर इजीली इस अचीवमेंट को कंप्लीट कर सकते हो। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रुद्र, आप देखा RP Information. तो चलिए ज्यादा न करके आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो जब आप इरंगल मैच के अंदर आ जाओगे सबसे पहले तो आपको देखने को मिलेगा स्पाइडरमैन प्लेन के ऊपर उछल कूद करते हुए एंड हम सभी का फेवरेट सुपर हीरो है स्पाइडरमैन। तो भाई फ्रेंडली नेबरहुड स्पाइडरमैन, अगर आपने अभी तक No Way Home नहीं देखा है तो क्या कर रहे हो, देखो जाके, काफ़ी बढ़िया मूवी है। मैंने हॉल के अंदर देखा एंड काफ़ी समय के बाद मेरा जो फेवरेट स्पाइडरमैन है उनको मैंने देखा स्क्रीन के अंदर। थोड़ा बहुत मैं स्पॉइलर दे दिया पर तब भी काफ़ी मज़ा आया, मैं चीख पड़ा था हॉल के अंदर। तो आप अपना एक्सपीरियंस बताना अगर आपने देख लिया है No Way Home. तो अभी हम बात करते हैं कैसे अचीवमेंट को कंप्लीट करना है। सबसे पहले तो आपको मिल्टा पावर के अंदर जाना है क्योंकि यहाँ पर ही है बॉस का अड्डा, जहाँ पर आपको बॉस के साथ स्पाइडरमैन का फाइट देखने को मिलेगा। एंड अचीवमेंट का जो आखिरी मिशन है, आखिरी से हम स्टार्ट करेंगे तभी आप इसको ईजिली कंप्लीट कर सकते हो अचीवमेंट। तो आखिरी मिशन है यहाँ पर defeat the boss one time with Spiderman in Erangel. तो पहला मिशन है यहाँ पर बॉस को डिफीट करना, पर बॉस यहाँ पर स्पाइडरमैन संभाल लेगा, हमें बस जो रोबोट्स है बॉस के जो चमचे हैं उनको संभालना है। तो जिसके कारण आपको एक गन का ज़रूरत पड़ेगा, अगर आप गन नहीं लेके जाते हो तो ईजिली जो बॉट रोबोट्स है वो आपको मार देंगे। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर गन लूट लेता हूँ एंड एक सीक्रेट टिप मैं आपको देता हूँ, बाहर से भी आप बॉट रोबोट्स को मार सकते हो। एंड जब आप जाओगे जो चिमनी है उसके अंदर आपको नहीं जाना है क्योंकि चिमनी के अंदर जाने से ही जो बॉस एंड स्पाइडरमैन का फाइट है वो एक्टिवेट हो जाता है, जिसके कारण मैंने यहाँ पर सिंपल अपना दिमाग लगा के बाहर से ही जो रोबोट्स है उनको मार दिया ताकि मैं फाइट आराम से देख पाऊँ, क्योंकि फाइट के बीच में काफ़ी बार ये लोग परेशान करते हैं एंड फाइट आप अच्छे से देख नहीं पाओगे स्पाइडरमैन एंड बॉस का, जिसके कारण बाहर से ही मैं इन सारे बॉट्स को मार देता हूँ फटाफट से। तो यहाँ पर रोबोट्स को मैंने मार दिया है, अभी चलते हैं अंदर। एंड अंदर आने के बाद देख सकते हो यहाँ पर जो मशीन है वो एक्टिवेट हो चुका है, अंदर से एक बॉस निकलता है। तो अभी यहाँ पर स्पाइडरमैन आने वाला है तो इनका फाइट आप देख लो।
Hey there! I'm your friendly neighborhood Spider-Man. Leave this place to me. Hey, hey, This big guy come from? Eat this! Missile attack! Be careful! Give me a hand! Oh no, not over. Take cover! Some help? Missile attack! Be careful! Thanks for your help. It would have been hard without you.
तो यहाँ पर स्पाइडरमैन बॉस को डिफीट करके जा चुके हैं एंड यहाँ पर हमारा मिशन भी काउंट हो गया है। तो बॉस को डिफीट करने के बाद यहाँ पर कुछ रेड कलर के क्रेट्स आपको देखने को मिलेंगे, जिसके अंदर से आपको स्पाइडरमैन के कुछ एक्सेसरीज मिलेंगे, जिसके रिलेटेड भी आपको मिशन देखने को मिलेगा। तो सिंपली आपको इन सारी चीज़ों को कलेक्ट कर लेना है। तो अभी दूसरा मिशन को कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर बोला गया है use the spider web ball one time. तो जो स्पाइडर वेब बॉल आपको मिलता है क्रेट से, उसको सिंपली आपको यूज़ कर देना है। तो देख सकते हो कुछ इस टाइप का मकड़ी का जाला आपको देखने को मिलेगा एंड किसी भी प्लेयर या बॉट जिसके ऊपर आप इसको फेंकोगे उसका मूवमेंट स्लो होने वाला है इससे। तो सिंपली इसको आपको एक बार यूज़ कर लेना है तो ये आपका काउंट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा दूसरा मिशन भी कंप्लीट हो चुका है। तो अभी तीसरा मिशन कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर बोला गया है use the web shooter one time. तो इसी क्रेट से हमें वेब शूटर भी मिल गया। सिंपली इसके ऊपर टैप करके आपको इसको एक्टिवेट कर लेना है एंड यहाँ पर वेब शूटर आ चुका है। तो आप किसी भी बिल्डिंग के छत के ऊपर या फिर कहीं पर भी जा सकते हो इस वेब शूटर का यूज़ करके। एक बार यूज़ करने के लिए बोला गया, पर इसको आप काफ़ी बार यूज़ करने वाला, अगर आप एक बार यूज़ करना जान गए इसका, तो इसको आपको सिंपली एक बार यूज़ कर लेना है। तो आपको यहाँ पर तीसरा मिशन कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी चौथा एंड आखिरी मिशन कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर बोला गया है ओपन वन वेब क्रेट। तो प्रिजन का घर के अंदर अभी मैं हूँ, जो सबसे गॉड बिल्डिंग जिसके कहते हैं प्रिजन का सबसे बड़ा बिल्डिंग, उसके अंदर आपको रूम के अंदर कुछ इस टाइप का टंगे हुए आपको वेब क्रेट देखने को मिलेंगे। तो सिंपली फायर करके आपको इसको नीचे लाना है एंड इसको आपको लूटना है, एक बार ओपन करना है तो आपका काउंट हो जाएगा। सिर्फ प्रिजन के अंदर ये क्रेट आपको देखने को नहीं मिलता, ये क्रेट आपको स्कूल के अंदर भी देखने को मिलेगा, पोचिंकी के अंदर भी देखने को मिलेगा एंड काफ़ी और भी लोकेशन के अंदर ये देखने को मिलेगा आपको। कोई टेंशन नहीं है, लूटते लूटते आप देख सकते हो। ऐसा क्रेट अगर मिल जाए तो सिंपली आप फायर करके इसको नीचे उतार के लूट सकते हो। एंड इसके अंदर भी आपको जो स्पाइडरमैन के वेब बॉल्स है या फिर वेब शूटर है, ये आपको देखने को मिल जाएगा। काफ़ी बार स्पाइडरमैन का आउटफिट भी देखने को मिलता है, जिसको आप लेस के पहन के खेल सकते हो उस मैच के अंदर। तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ मुझे लगा है। तो चार के चार मिशन मेरा कंप्लीट हो चुका है एंड इस मैच के अंदर मैं जोन के बाहर ही मर जाता हूँ। तो अभी हम आ चुके हैं, देखते हैं अचीवमेंट कंप्लीट हुआ है या नहीं।
तो सिंपली चलते हैं अचीवमेंट सेक्शन के अंदर एंड अचीवमेंट सेक्शन इस बार आपको प्रोफाइल के अंदर देखने को मिलेगा। एंड देख सकते हो जो Spiderman no way home achievement ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। एंड यहाँ से हमें मिल जाता है बीस अचीवमेंट पॉइंट, साथ ही साथ हमें मिल जाते हैं दो सप्लाई क्रेट कूपन। तो इस अचीवमेंट को आप एक मैच के अंदर भी कंप्लीट कर सकते हो या फिर जितना चाहे उतना मैच के अंदर भी कंप्लीट कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। बाकी बात करें ये एक Exclusive Achievement है, लगभग एक महीने के करीब रहने वाला है, तो जितना जल्दी हो सके इसको कंप्लीट कर लेना क्योंकि बीस अचीवमेंट पॉइंट भी इसके अंदर से आपको मिलने वाला है। एंड अभी आप देख सकते हो मेरे achievement point six thousand seventy है बीजीएमआई के अंदर। आपका कितना अचीवमेंट पॉइंट है नीचे कमेंट के अंदर जरूर बताना। एंड ओवरऑल वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के अंदर जरूर बताना। वीडियो अगर हेल्पफुल लगा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना ताकि सबको इजीली इस अचीवमेंट को कंप्लीट कर पाए। चैनल पे पहली बार आए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना डेली ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। एंड I think आप सभी का मंथ सिक्स का रॉयल पास अभी कंप्लीट हो चुका है, फिफ्टी रैंक हो चुका है एंड मंथ सेवन का आप वेट कर रहे हो। एंड अगर आपने अभी तक मंथ सेवन रॉयल पास के लीक्स नहीं देखे हैं तो क्या कर रहे हो, राइट वाला वीडियो क्लिक करो एंड जाके देख लो।